Hello friends, government job genuine notification channel पर आपका स्वागत है। Friends, tet validity को लेकर के latest update आया है, announcement हुआ है कि जो C TET and S TET central level का जो टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है एंड स्टेट लेवल का जो tet exam रहते हैं, दोनों की जो वैलिडिटी रहती है वो सेवन इयर्स तक के लिए रहती थी, लेकिन अब इसको बढ़ा करके लाइफ टाइम कर दिया गया है। सेवन इयर्स को हटा दिया गया है और अब आप लाइफ टाइम तक के लिए आपने अगर एक बार tet exam clear कर लिया है तो लाइफ टाइम आप उसी सर्टिफिकेट के बेस पर गवर्नमेंट टीचर बनने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सो जो भी कैंडिडेट या स्टूडेंट गवर्नमेंट टीचर बनना चाहते हैं उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। अभी क्या होता था कि आफ्टर सेवन ईयर्स आपको फिर से tet exam clear करना होता था और उसके बाद आप टीचरशिप के लिए अगर, अगर आप गवर्नमेंट टीचर बनना चाहते हैं तो तभी आप इसके लिए एलिजिबल होते थे। लेकिन अब अगर ये लाइफ टाइम हो गया है तो आपके लिए बहुत अच्छी खुशखबरी है और खासकर फीमेल कैंडिडेट के लिए, क्योंकि कई ऐसी कंडीशंस होती हैं, सिचुएशन होती हैं जिसमें अगर फीमेल कैंडिडेट है उनको जॉब छोड़ना पड़ता है और फिर बाद में अगर वो चाहती हैं कि जॉब करना फिर से, और इतने में अगर जो सेवन इयर्स का टारगेट रहता है, सेवन इयर्स का जो ड्यूरेशन है वैलिडिटी का, वो अगर कंप्लीट हो जाता है, एक्सपायर हो जाता है सर्टिफिकेट, तो आपको फिर से tet exam clear करना होता था। लेकिन अब ये जो लाइफ टाइम कर दिया गया है तो इसमें फीमेल कैंडिडेट के लिए या जो भी कैंडिडेट आफ्टर सेवन ईयर्स भी अगर जॉब के लिए सोच लेते हैं कि गवर्नमेंट टीचर के लिए एलिजिबिलिटी रखनी है या अप्लाई करना है, तो वो भी अब इसमें अप्लाई कर सकेंगे। मैं आपको जो नोटिफिकेशन आया है या जो announcement की गई है ऑफिशियल साइट पर, मैं आपको उस पर लेकर चलूँगी और साथ ही उसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी। अगर आप भी चेक करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगी, वहाँ से आप उसको चेक कर लीजिएगा। ओके, सो अभी हम जो announcement की गई है, मैं जो नोटिफिकेशन आया है उस पर लेकर चलती हूँ। ओके, सो आप ये देख रहे हैं, मैं ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, announcement की गई है, मैं उस पर हूँ। आप देखिए, national council for teacher education, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद। सो यहाँ ये थर्टीन अक्टूबर को ये रिलीज़ किया गया था और ये यहाँ पर हम नीचे चलेंगे, एक मिनट मैं जो ये आया है सी टेट को लेकर के, tet exam को लेकर के, ये देखिए आप ये देख रहे हैं एजेंडा आइटम नंबर सेवन, ठीक, इसमें लिखा गया है consideration of the issue related to extension the validity of teacher eligibility test from seven years to life time. इसको लेकर के यहाँ पर जो चेंजिंग की गई है, the council consider the agenda item and approved the validity of TET certificate changing it from seven years to the life time. Seven year से हटा करके लाइफ टाइम तक के लिए जो अप्रूव्ड कर दिया गया है, ये जो एजेंडा जो था इसमें जो डिस्कशन किया गया है उसमें अप्रूव्ड कर दिया गया है कि सेवन ईयर से हटा करके लाइफ टाइम कर दिया जाएगा। And this provision would have prospective effect and for those have already passed out. और साथ ही यहाँ पर दिया गया है जो पहले से ही पास आउट कर चुके हैं उनके लिए भी ये लागू रहेगा, यानी आपने जो tet exam दे दिया है ऑलरेडी हैविंग, आप यहाँ पर देखिए ऑलरेडी हैविंग टेट सर्टिफिकेट, जिनके पास ऑलरेडी tet certificate है उनके लिए भी, मीन्स आगे जो tet exam देंगे उनके लिए भी ये लागू होगा और जिनके पास tet certificate है उनके लिए भी ये लागू होगा। यहाँ पर दिया गया है N C T E would take legal legal opinion and will act एक मिनट अकॉर्डिंगली। ओके, सो जिन्होंने कर लिया है उनके लिए और जो अब आगे करने वाले हैं उनके लिए सेवन ईयर से हटा करके लाइफ टाइम कर दिया जाएगा। तो ये बहुत अच्छा, जो भी गवर्नमेंट teacher बनने का सपना देखते हैं और उनको बार-बार जो tet exam देने की जो प्रॉब्लम है कि अभी सेवन ईयर निकलने के बाद फिर से उनको tet exam देना होगा, तो ये अब बंद हो जाएगा। इसके लिए अभी announcement है, अभी जो ऑफिशियल साइट है उस पर notification आना बाकी है। सो जैसे ही notification आएगा तो आप या तो चेक कर लीजिएगा या फिर मैं भी कोशिश करूंगी आपको वीडियो अपलोड करने का। अगर आपको ये video helpful रहा हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, channel को subscribe करने के साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि आपको notification टाइम से मिलेगा जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूंगी। Thank you.